आईपेल दोजार एकीस का दूसरा चरेंट शुरू होने में अब सिर्फ गिंती के ही दिन बचे हुए हैं और लगबग सभी खिलाडी युए ही में अपनी फ्रेंचाइजियों से जुड़ चुके हैं जहां सभी टीम को इस दिन में शुरू उने वाले टोर्नमेंट की तैयारियों में बिजी हैं वहीं MS-Doni की चेनाई सुपर किंग्स समय चिंता में डूप गई दरसल दस अंकों के साथ अभी पॉइंट स्टेबल में दूसरे पायदान पर मौझूद मेदान पर एकसर टीम की चिंता को कम करने वाले डूइन ब्रावो फाफ डूपलेसी साम करन और मौईन अली ही अब तक उसकी चिंता बन गए दरसल डूइन ब्रावो चोटिल है उन्होंने मैदान पर वापसी तो कर लिये मगर पिछले मैच में उन्होंने गेंदबाजी नहीं की वहीं कैरेबियन प्रीमेर लीग में सेंट लूपलेसी के कप्तान और सीसके के सलामी वल्लेबाज फाफ डूपलेसी चोटील हो गया है और वो बाबड़ोस रॉयल्स के खिनाप मैच में नहीं उत्रे उनकी मांस पेजियों में खिचाव ब्रावर और डुपलेसी की चोट के लावत सैम करण और मोहिन अली को भी सीसके चिंता में डाल रही है दरसल दोनों इंग्लिश खिलाडियों के प्ले-आफ में खिलने के उमीद काफी कम है आईपल 2021 के दूसरे च्रण के मुकाबले 19 सितंबर से UAE में होने है इंग्लिण के 6 क्रिकेटर पहले ही किसी ना किसी कारण से T20 लीग से हट चुके है अब कबर है कि प्ले-आफ के दुरान बचे 10 में से 9 खिलाडी भी नहीं खेल सकेंगे यानि सभी इंग्लिश खिलाडी माच तक उपलब दिर रहेंगे लेकिन उसके बाद प्ले-आफ में वो नहीं खेलेंगे यानि कि एक बात तो होता है कि CSK के लिए बहुत बड़ी मुसीबत यहां पर आन पड़ी है अब यह देखना होगा कि यहां पर CSK किस तरीके से शांदार प्रदर्शन करती है इन खिलाडियों के ना रहने से झाल